हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel become flashing expert में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मेरे पास एक सैमसंग कंपनी का फ़ोन आया हुआ है और जिसका मॉडल नंबर है Samsung Galaxy J1 2016 मॉडल। तो दोस्तों ये है मेरे हाथ में सैमसंग गैलेक्सी 2016 मॉडल और इस फ़ोन में लगा हुआ है FRP lock, Google account lock लगा हुआ दोस्तों। तो आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप सैमसंग गैलेक्सी 2016 वाले मॉडल का FRP Bypass कर सकते हैं बिना किसी कंप्यूटर के, बिना किसी लैपटॉप के, बिना किसी बॉक्स के या बिना किसी डोंगल के। सबसे पहले आपको कंफर्म करवा देता हूँ कि इस फ़ोन में FRP लॉक लगा है या नहीं। तो सिंपली वाईफाई से कनेक्ट करके नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। उसके बाद आपको दिखाई दे देगा यहाँ पे कि आपसे मांगेगा अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड को डालिए और साइन इन कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देख लेता हूँ मैं, आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए किसी भी तरीके का कोई भी स्किप का बटन नहीं है और मैं आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेकर भी दिखा देना चाहूँगा कि ये आ, मैं अपने थंबनेल में हो सके तो यूज कर लूँगा दोस्तों, ताकि आपको बेहतर से जानकारी दे पाऊँ। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा इस वीडियो का बनाने का पूरा इन, मेरा जो भी इंटेंशन है कि आपको बेहतर से बेहतर समझा सकूं, बेहतर से बेहतर एक्सप्लेन कर सकूं। यहाँ पे स्किप का बटन नहीं है, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, एरर शो होगा और बताएगा कि आप अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड को डालकर एंटर कर लीजिए और साइन इन हो जाइए। अगर आप अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड को भूल चुके हैं तो डोंट वरी, आप बहुत ही सही चैनल पर आए हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप अपनी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर लेंगे। अब आपको कुछ वीडियोस में दिखाई देता होगा कि वाईफाई वाले सेक्शन में जाना है और यहाँ पे टाइप करना है कुछ भी और इसको सेलेक्ट करना है, यहाँ पे गूगल का ऑप्शन आ जाता है। बट इस केस में नहीं हो रहा है तो हम इसको बहुत ही यूनिक सा तरीका बताएंगे, आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है इस वीडियो को देखने के बाद। यहाँ पे आप देख रहे होंगे, देखिए आपको यहाँ पे बटन दिख रही है होम बटन, ठीक है। अब आपको होम बटन दिख रही है तो आप कहेंगे होम बटन से क्या करना है। सिंपल सा स्टेप है, बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा दोस्तों। ये बटन है, इसको थ्री टाइम, ठीक है, तीन बार, इसको तीन बार टैप करना है, जल्दी जल्दी जल्दी, ठीक है, जल्दी जल्दी आपको तीन बार टैप कर देना है इस बटन को। जो होम बटन है, जो बीच वाली बटन है, इसको जल्दी जल्दी तीन बार प्रेस कर देना है। ये बटन मैंने दबाया, वर्क नहीं किया, क्यों? क्योंकि मैंने जल्दी जल्दी नहीं दबाया। इसको जल्दी जल्दी तीन बार दबा देना है और इस तरीके से लिखा हुआ आएगा talk back enabled spoken feedback, इस तरीके से आपको आ, लिखा हुआ आएगा। तो इट मीन्स कि आपके फ़ोन का जो टॉक बैक है वो ऑन हो चुका है। अब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, अब आपका प्रोसीजर आगे का आ गया। तो अब आपको यहाँ पे देखिए इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे एक एल बना देना, एक एल बना देना दोस्तों इस तरीके से। अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा टॉक बैक सेटिंग, इस पर क्लिक कर देना है, डबल टैप करके इसको ओपन कर लेना बस। अब आपको क्या करना है, ये दो उंगलियाँ लेनी है, यहाँ पे देखिए फिर से एल बनाना है और यहाँ पे देखिए पॉज फीडबैक, पॉज फीडबैक पे क्लिक कर देना है, ओके पे क्लिक कर देना है। अब ये जो स्क्रॉलिंग में दिक्कत आ रही थी ये दो उंगलियों से, अब एक उंगलियों से भी कर सकते हैं, ठीक है। स्क्रॉल करते हुए चले जाना, आपको दिख जाएगा एक ऑप्शन Term and policy, sorry term of policy इस तरीके से लिखा हुआ है। इसको यहाँ पे देखिए, ये क्रोम यूज नहीं करना आपको, इंटरनेट ब्राउज़र यूज करना है। इंटरनेट ब्राउज़र यूज करेंगे, आपको अब लिखना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पे टाइप करना F R P file, F R P file search कर देना है दोस्तों। जैसे ही आप यहाँ पे सर्च कर देते हो उसके बाद आपको प्रोसीजर दिख जाता है। पहली जो वेबसाइट मिलती है उसको आपको ओपन कर लेना, ठीक है। पहली जो वेबसाइट खुलेगी उसको ओपन कर लेना है और ध्यान देना है कि इस वेबसाइट को थोड़ा सा लोड हो जाने दें, क्योंकि आपको बेहतर प्रीव्यू दिखाएगा और बहुत ही बेहतर तरीके से आप देख पाएंगे, ठीक है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये पेज जो है वो लोड हो रहा है। लोड हो जाने देते हैं, उसके बाद का प्रोसीजर क्या है वो मैं आपको बताता हूँ आगे चलकर। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे bypass Google account two two thousand twenty two यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ से मैं दिखाना चाहूँगा आपको बहुत ही आसान तरीके से। यहाँ पे पहले तो सेटिंग में जाता हूँ, ओपन सेटिंग पे क्लिक कर दूँगा। ओपन सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे मॉडल नंबर दिखा देता हूँ। अबाउट फ़ोन, अबाउट फ़ोन में जाने के बाद यहाँ पे देखिए सैम सैमसंग का Samsung Galaxy J1 दो हज़ार सोलह मॉडल, और आपको यहाँ पे मॉडल दिख जाएगा। एंड्रॉयड वर्जन आपको देखिए five point one point one, five point one point one Android security patch भी दिख रहा है आपको। अब आपको बैक चले जाना है, बस जहाँ पे आप थे वहीं पे रहना है। अब आपको यहाँ पे देखिए एक दिख रहा होगा गूगल अकाउंट मैनेजर, ठीक है। आपको यहाँ पे गूगल अकाउंट मैनेजर फाइव ये दिख रहा होगा। स्टार्ट डाउनलोडिंग, मतलब डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। Bypass F R P one point zero इस पर भी क्लिक करना, ये भी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया। अब मिलेगा कहाँ आपको, यहाँ पे बुक मार्क पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे देख लीजिए हिस्ट्री पे क्लिक कर देना। डाउनलोड हिस्ट्री पे जैसे ही आप जाएंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। आप देखिए सारा दोनों है जो डाउनलोड हो चुका है, इस पर क्लिक कर देंगे, सेटिंग पे क्लिक कर देंगे। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा अननोन सोर्स, उस पर क्लिक करेंगे, अलाउ वाले टिक पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक कर देंगे। इसको कर देना इंस्टॉल। जब आप इंस्टॉल कर लेते हैं, ठीक है, जब आप इंस्टॉल कर लेते हैं एक्सेप्ट का ऑप्शन आता है, एक्सेप्ट बटन को क्लिक कर देना है। इतना कर देने के बाद आपके फ़ोन में दो ऑप्शन आएंगे, एक डन का ऑप्शन आएगा, एक ओपन का आएगा, लेकिन वो हाईलाइटेड नहीं होगा। तो यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है आपको। उसके बाद FRP Bypass को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने में मे बी पंद्रह से सत्रह सेकंड तक लग सकता है, तो डोंट वरी। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ क्या प्रोसीजर। डन ओपन का ऑप्शन आएगा, इस बार आपको ओपन को चूज़ करना है, सेलेक्ट करना है, ओपन पे क्लिक कर देना है। और ओपन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे थ्री डॉट दिख रहा होगा, थ्री डॉट पे जाएंगे, browser sign in, browser sign in पे क्लिक करेंगे, ओके बटन पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। उसके बाद का प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा सा वेट करेंगे क्योंकि आपकी नेट के स्पीड पे डिपेंड करता है कि ये कितना जल्दी आपको शो हो जाए। तो इस तरीके का ऑप्शन आ गया, नीचे आ गया क्रिएट अकाउंट। इट मीन्स कि आपके फ़ोन का FRP अब बाईपास हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो आपको क्या करना है, आपको एक आ, सही ईमेल आईडी और पासवर्ड लेना जो एक्टिव हो, जो चल रहा हो, ठीक है। आपको सही ईमेल आईडी, ये नहीं कि आप कुछ भी आईडी डाल दें, आपको एक एक्टिव ईमेल आईडी चाहिए होगी। कोई भी आप अपने फ़ोन की ईमेल आईडी डाल सकते हैं, बाद में आपको निकाल सकते हैं।
बट आप कोई नई ईमेल आईडी जो कि वहाँ पे कोई क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन नहीं आ रहा था, तो यहाँ पर क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन है, तो मैं अपनी ईमेल आईडी से डालकर इसको साइन इन कर लूँगा, ठीक है, ताकि मैं बेहतर से बेहतर तरीके से आपको समझा सकूँ। वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आगे क्या-क्या सेटअप है, किस किस तरीके से हमने इसको बहुत ही आसानी से, बहुत ही सीमलेस तरीके से सॉर्ट आउट कराया है और बिना किसी बॉक्स के, बिना किसी डोंगल के। तो बस आपको कुछ नहीं करना, पासवर्ड को एंटर कर लेना है और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आपको यहाँ पे देखिए, अगर पासवर्ड आपका सही नहीं होगा दोस्तों, जैसा कि मैं डाल रहा हूँ और पासवर्ड रॉन्ग बता दे रहा है, तो अगर आप पासवर्ड सही नहीं डालते हैं तो आपका ये साइन इन नहीं होता है। इसीलिए मैं आपसे बोला हूँ कि आप कोई भी रैंडमली ईमेल आईडी नहीं यूज़ कर सकते हैं। आपके पास एक एक्टिव ईमेल आईडी होनी चाहिए। आप उस एक्टिव ईमेल आईडी के थ्रू आप अपने फ़ोन को अपने फ़ोन में लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद जब आपका फ़ोन खुल जाएगा तो वहाँ पे अकाउंट वाले सेक्शन में जाकर इससे इस अकाउंट को रिमूव कर सकते हैं। डोंट वरी, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। लेकिन मैं आप लोगों से बताना चाहूँगा कि इस वीडियो का यूज केवल आप एजुकेशनल पर्पज़ के लिए कीजिएगा, किसी भी तरीके के कोई भी इलीगल एक्टिविटी में नहीं आप इसमें इन्वॉल्व होइएगा। अगर आप किसी भी तरीके की कोई भी इलीगल एक्टिविटी करते हैं तो इसके ज़िम्मेदार आप खुद होंगे। ये चैनल किसी भी तरीके की इलीगल एक्टिविटी को बढ़ावा नहीं देता। साइन इन का ऑप्शन आ गया दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेना, बस आपको यहीं पे इतना करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे देखिए बैक का ऑप्शन है, बैक पे क्लिक कर देना है। अब जैसा ही आपने बैक कर दिया, ओके का ऑप्शन आ जाएगा, ओके पे क्लिक कर देना, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सिंपली पावर बटन को दबा के रखना है और पावर बटन को दबाने के बाद रीस्टार्ट कर देना है फ़ोन को। जैसे ही आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर देते हैं, अब आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। रीस्टार्ट कर देने के जस्ट बाद आपको करना होगा थोड़ा सा वेट, ठीक है। रीस्टार्ट कर देने के जो थोड़ा सा देर बाद आपको वेट कर लेना है और उसके बाद का प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। चलिए तो फ़ोन को ऑन हो जाने देते हैं, उसके बाद का प्रोसीजर आपको बता रहा हूँ मैं कि कैसे आपने बहुत ही आसान तरीके से इसको अनलॉक कर लिया है, बिना किसी बॉक्स के, बिना किसी डोंगल के, बिना किसी कंप्यूटर, बिना किसी लैपटॉप के, बिना किसी दुकानदार के पास जाए हुए आप घर बैठे इसको कैसे अनलॉक कर लिया आपने बहुत ही आसानी से। टॉकबैक को डिसेबल करना, वही सेम प्रोसीजर, तीन बार जल्दी जल्दी आपको प्रेस कर देना पावर बटन को, सॉरी होम बटन, उसके बाद ये डिसेबल हो जाएगा। तो नेक्स्ट पे क्लिक कर देना, एग्री पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे चेकिंग कनेक्शन दिखाई दे रहा है, ये कनेक्शन को चेक करना, इंटरनेट के कनेक्शन को चेक करा, थोड़ा सा वेट कर लें। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा आगे का, मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से ऑप्शन आएंगे और किस तरीके से आपको इसको सॉल्व आउट करना है, कैसे इसको नेक्स्ट करना है। बहुत ही बहुत ही आसान तरीके से आपने इसको बाईपास कर लिया दोस्तों, बिना किसी कंप्यूटर के, बिना किसी चार्ज के, बिना किसी को एक पैसे दिए हुए आप बहुत ही आसानी से इसको अनलॉक कर चुके हैं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इस इसको आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इसी तरीके की और भी इंटरेस्टिंग, नॉलेजेबल और बहुत ही जानकारी से भरपूर वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है, किसी भी तरीके का कोई भी पैसा नहीं लगता दोस्तों। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे उस नोटिफिकेशन बेल को जो जो घंटे का आइकन उसको दबा दें, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आ जाए। यहाँ पे देख लीजिए अकाउंट एडेड, अकाउंट एडेड का मतलब है कि आपके फ़ोन में अकाउंट ऐड हो चुका है, जो आपने ईमेल आईडी डाल दिया। और उसके बाद आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना, स्किप पे ऑप्शन चला जाना, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना, नेक्स्ट एंड नेक्स्ट। इतना कर देने के जस्ट बाद आपको क्या करना मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए इस तरीके का ऑप्शन आ गया है। अब आपको यहाँ पे स्किप पे क्लिक कर देना, फिर से स्किप बटन पे क्लिक कर देना, सेटअप कंप्लीट फिनिश। इतना कर देने के बाद आपके फ़ोन का जो कि सेटअप है वो कंप्लीट हो चुका है। अब सेटिंग में जाता हूँ, इसके मॉडल नंबर भी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देख लीजिए, स्क्रॉल करा अबाउट फ़ोन, और ये है इसका model number Samsung Galaxy J one दो हज़ार सोलह मॉडल एस एम जे वन, इस तरीके से इसका मॉडल नंबर है। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आएगा। Thanks, thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।